हेलो बच्चों, आप लोगों का एजुकेशनल स्काई स्कूल में स्वागत है। आज हम लोग Voice यानी कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस के Voice के बारे में चर्चा करेंगे, यानी कि उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फिर सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आप पास्ट इंडेफिनिट टेंस को पहचानेंगे कैसे। तो देखिए, इसकी पहचान ये है कि सिंपल सेंटेंस में वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा रहता है तथा निगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा रहता है। निगेटिव तथा इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब did या did not लगा रहता है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस को हम तीन भाग में डिवाइड करते हैं। पहला सिंपल सेंटेंसेस, दूसरा निगेटिव सेंटेंसेस, तीसरा इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो है आपका दो भाग में है, मतलब दो भाग में डिवाइड होता है। पहला है यस या नो टाइप क्वेश्चन और दूसरा है W H type question. Yes या नो टाइप क्वेश्चन में जब हम प्रश्न करते हैं तो उसमें क्या पहले लगा रहता है, जैसे did you play, did you come, इस तरह से वो जो सहायक क्रिया जो रहती है वो सबसे पहले लगाता है। और हिंदी में आता है क्या आप पढ़ते थे, क्या आप खेलते थे, इस तरह से। और डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन में जो प्रश्नवाचक शब्द होते हैं, जो डब्ल्यू एच वर्ड होते हैं, वो बीच में आते हैं। जैसे राम कहाँ, राम कहाँ जाता था, सीता कहाँ खेलती थी, इस तरह से। और इंग्लिश में डब्ल्यू एच, डब्ल्यू एच वर्ड सबसे पहले आता है, जैसे कि why did you play here, इस तरह के वाक्य इसमें मिलते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग सिंपल सेंटेंस से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। सबसे पहले आप ऑब्जेक्ट लिखेंगे, कहने का मतलब कि जो सबसे पीछे, जो वाक्य में सबसे पीछे ऑब्जेक्ट आएगा उस ऑब्जेक्ट को सबसे पहले लिख देंगे। फिर इसके तुरंत बाद वाज वर लिखेंगे, फिर प्लस वर्ब का third form plus by plus subject, यानी कि जो उधर सब्जेक्ट रहेगा उसको हम मतलब यहाँ पे लिख देंगे, अब प्लस अदर वर्ड्स लिखेंगे। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, पहला एग्जाम्पल है राम रोट अ लेटर। अब इसको Passive voice में चेंज करना है। Passive voice में चेंज करेंगे तो इसको हम अ लेटर से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अ लेटर आपका ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट चला जाएगा इधर, तो हो जाएगा अ लेटर। और सहायक क्रिया क्या लिखेंगे, यानी हेल्पिंग वर्ब क्या लिखेंगे, वाज वर्ब में से क्या लिखेंगे, वॉज लिखेंगे, क्योंकि अ लेटर क्या है, सिंगुलर है। तो अ लेटर वॉज राइट का आप लिखेंगे, रोट का जो हो जाएगा थर्ड फॉर्म हो जाएगा written, a letter was written. और इसके बाद क्या लिखेंगे, by, a letter was written by Ram. इस तरह से दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, she gave me a pen, she gave me a pen. देखिए इसमें दो ऑब्जेक्ट है, एक मी है और एक अ पेन है। जब दो ऑब्जेक्ट आ जाए तो उसमें से देखिए मी क्या है, ये लिविंग है, और अ पेन क्या है, नॉन लिविंग है, मतलब निर्जीव है। जब दो ऑब्जेक्ट मिल जाए तो हमेशा हम निर्जीव यानी कि नॉन लिविंग, नॉन लिविंग से स्टार्ट करेंगे। तो नॉन लिविंग से स्टार्ट करेंगे तो हो जाएगा अ पेन, अ पेन क्या है, सिंगुलर एक प्लूरल है, सिंगुलर है तो हो जाएगा अ पेन वाज, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो गैव इसमें वर्ब है तो गिव गैव गिवन, गिवन हो जाएगा अ पेन वाज गिवन। और जो मी है इसको टू के बाद लिख देंगे, a pen was given to me. और सी तो है, सी है तो इसके सी के पहले लगा देंगे बाई, यानी कि बाई हर, यानी कि इसका बन जाएगा a pen was given to me by her. फिर सिंपल सेंटेंस के बाद हम लोग देखते हैं निगेटिव सेंटेंस। देखिए निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या है। आ, सबसे पहले आप लिखेंगे ऑब्जेक्ट प्लस वाज या वर प्लस not plus verb का थर्ड फॉर्म लिखेंगे plus by plus subject plus other words. चलिए हम एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के थ्रू आपको एक्सप्लेन करता, एक्सप्लेन करते हैं। पहला एग्जाम्पल है she did not play cricket, she did not play cricket. अब इसी को Passive voice में, यानी ए यानी एक्टिव Voice और पी यानी कि Passive voice में इसको चेंज करना है। तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या है आपका, क्रिकेट है, तो पहले क्रिकेट लिख दीजिए। फिर क्रिकेट के साथ क्या लगेगा, वाज लगेगा कि वर लगेगा, तो यहाँ पे वाज लगेगा तो क्रिकेट वॉज, देखिए नॉट है तो इसमें नॉट यहाँ पे लिख दीजिए, क्रिकेट वाज नॉट। अब प्ले का थर्ड फॉर्म हो जाएगा क्योंकि वर्ब का थर्ड का वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है तो हो जाएगा प्लेड। इसके बाद क्या हो जाएगा बाई, तुरंत बाई लिखेंगे। फिर इसके बाद सी का क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा, यानी कि इसका बन जाएगा C, sorry cricket was not played by her. फिर इसके बाद हम लोग दूसरा एग्जाम्पल देख, देखते हैं, Ram did not abuse them. तो देखिए इधर देम है ऑब्जेक्ट है, देम उधर जाएगा तो बन जाएगा दे, तो क्या हो जाएगा दे हो जाएगा, यानी कि दे में चेंज हो जाएगा। तो दे क्या है, सिंगुलर है प्लूरल है, प्लूरल है तो इसके साथ हो जाएगा वर, तो दे वर नॉट. और एब्यूज का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, abused, they were not abused by Ram, यहाँ पे लिख देंगे राम को। फिर देखिए थर्ड एग्जाम्पल है, we did not give him a pen. तो देखिए इसमें, इसमें भी देखिए दो ऑब्जेक्ट है, एक हिम है और एक अ पेन है। तो हमने जैसा कि बताया था कि जब दो ऑब्जेक्ट हो तो हमेशा नॉन लिविंग से स्टार्ट करते हैं, तो हो जाएगा अ पेन, अ पेन क्या है, सिंगुलर है, a pen was not given, give का थर्ड फॉर्म गिवन हो जाएगा, a pen was not given. इसको हिम है तो इसको टू हिम करके लिखेंगे, टू हिम बाई वी का क्या हो जाएगा, अस हो जाएगा। अब हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस देखेंगे। जैसा कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं, तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे यस या no type question. Yes no type questions, इसका स्ट्रक्चर देखिए क्या होगा, वाज, वाज या वर Plus object plus not plus verb का third form plus by plus subject plus other words. चलिए इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल है did you not eat food. तो देखिए इसमें फूड क्या है, ऑब्जेक्ट है, लेकिन उसके पहले स्ट्रक्चर में देखिए हमको क्या लगाना है, वाज या वर। तब फूड के साथ क्या लगेगा, वाज की वर लगेगा। फूड है, हम, हम फूड को हमेशा मतलब सिंगुलर माना जाता है, तो हो जाएगा वाज फूड। फिर इसके बाद देखिए स्ट्रक्चर में ऑब्जेक्ट बाद क्या है, नॉट है, फिर नॉट, फिर इसके बाद वर्ब का थर्ड यानी कि ईट, ईट का हो जाएगा ईटेन, यानी कि वाज फूड नॉट ईटेन. फिर इसके बाद क्या लगाएंगे, बाई। इसके बाद क्या लगाएंगे हम, बाई लगाएंगे। फिर इसके बाद क्या लिखेंगे, यू, यानी कि was food not eaten by you. अब देखिए सेकंड एग्जांपल देखते हैं, डिड ही ड्रिंक वाइन। तो देखिए इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, वाइन। इसमें ऑब्जेक्ट जो है वाइन है, तो वाइन के पहले हमको क्या लगाना है, वाज या वर लगाना है। तो वाइन आपका सिंगुलर है तो लगाएंगे वाज, तो फिर वॉज वाइन। और ड्रिंक का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, ड्रंक। फिर इसके बाद क्या लगाएंगे, बाई लगाएंगे। फिर इसके बाद क्या लगा देंगे, हिम, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका was wine drunk by him. फिर आपका जो थर्ड एग्जाम्पल है ये आपको खुद से करना है, मैंने आपके लिए दिया है। एग्जाम्पल है डिड दे प्ले चेस। ये आप एग्जाम्पल करिएगा तो इसको कमेंट के माध्यम से हमको बताइएगा, कमेंट करिएगा, इसका जो आंसर होगा आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं इसको देख लूँगा। अगला है आपका डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन। इसका देखिए स्ट्रक्चर मैंने लिख दिया है। डब्ल्यू एच में पहले हम डब्ल्यू एच से स्टार्ट करेंगे, plus was were plus object plus not plus verb का third form plus by plus subject plus other words. जिसको ये नहीं पता है कि डब्ल्यू एच वर्ड क्या होता है, उसके लिए मैं आ, कुछ समय बाद एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग उसको देख करके समझ जाइएगा। तो चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल फर्स्ट, जैसे एग्जाम्पल है how did you eat banana. तो देखिए इसको हम जब ये how did you बन how did you eat banana है, तो हाउ को आप तुरंत हाउ लिख दीजिए, तुरंत मतलब हाउ को वहीं पे आप लिख दीजिए। इसके बाद जो पिछला वाला जो हम देखे थे अभी yes and no type question, same उसी तरह से आपको करना है। फिर इसके बाद देखिए इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, बनाना। बनाना से बनाना के साथ क्या लगेगा, वाज लगेगा कि वर लगेगा, यहाँ पे वॉज लगेगा तो हो जाएगा हाउ वॉज बनाना। फिर ईट का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, ईटेन, यानी कि हाउ वॉज बनाना ईटेन। और फिर इसके बाद क्या लिखेंगे, बाई, यानी कि बाई। फिर इसके बाद सब्जेक्ट आपका आ जाएगा इधर तो हो जाएगा यू, यानी कि इसका बन जाएगा how was banana eaten by you. Second example है why did you abuse them, why did you abuse them. तो देखिए इसको, इसको Passive voice में कैसे चेंज करेंगे, वाई को तुरंत लिख देंगे, ये डब्ल्यू एच तुरंत आपको लिख देना है, इसमें कुछ कोई भी चेंजेस नहीं करना है। फिर इसके बाद इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, देम है, देम के साथ क्या लगेगा, वाज की वर, वर लगेगा, क्योंकि देम क्या है आपका प्लूरल है। फिर देम इधर आके चेंज हो जाएगा दे में, तो हो जाएगा वाई वर दे। फिर एब्यूज का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, एब्यूज्ड, फिर बाई, फिर यू आपका आ जाएगा इधर, तो हो जाएगा आपका answer why were they abused by you. फिर तीसरा जो एग्जाम्पल है ये आपको करना है, कमेंट के माध्यम से हमको बताइएगा। क्वेश्चन है how did he win the match. आप इसका जो है आंसर कमेंट में लिखिएगा, मैं इसको देख लूँगा। अगला टॉपिक आपका है हु. हु भी आपका जो है इंट्रोगेटिव के डब्ल्यू एच वर्ड में आता है, लेकिन ये इसका जो जो कि Passive है, जब इसको हम बनाते हैं Passive voice में, इसे थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनता है। चलिए इसको हम देख लेते हैं अलग से। इसका देखिए स्ट्रक्चर मैंने कैसे बनाया है कि इसका स्ट्रक्चर होगा बाई हुम से आप स्टार्ट करेंगे, by whom plus was were plus object plus not plus verb का third form plus other words. इसमें देखिए हु वाले जो हु वाला जो वाक्य होता है उसको आप हु बाई हुम से ही स्टार्ट करते हैं, फिर बाद में बाई का यूज हम नहीं करते हैं। जैसे पहला है हु डिड इट, क्या है हु डिड इट. तो देखिए इसको हम हु से स्टार्ट इसको होता तो हम इसको जब Passive voice में चेंज करेंगे तो बाई हुम से ही स्टार्ट करेंगे, तुरंत बाई हुम लगा दीजिए। और इसमें ऑब्जेक्ट क्या है आपका इट है, तो इट के साथ क्या लगेगा वाज की वर, वाज लगेगा तो हो जाएगा बाई हुम वॉज इट. और इसके बाद देखिए यहाँ पे नाट है नहीं, फिर देखिए स्ट्रक्चर में देखिए नाट है नहीं, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा देना है, फिर वर्ब का थर्ड थर्ड फॉर्म लगा दीजिए, डिड का क्या हो जाएगा डन, यानी by whom was it done. फिर आगे देखिए दूसरा एग्जाम्पल है हु एब्यूज्ड यू. तो जैसा कि हमने बताया इसको बाई हुम से ही स्टार्ट करेंगे तो हो जाएगा, तुरंत हम लिख देंगे बाई हुम। अब यू आपका क्या है प्लूरल है, तो यू के पहले हम क्या लगाएंगे वर, बाई हुम के बाद सहायक क्रिया यानी कि helping verb, by whom were you. फिर एब्यूज का थर्ड फॉर्म क्या होता है, एब्यूज्ड का थर्ड फॉर्म एब्यूज्ड, यानी कि by whom were you abused. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पास्ट इंडेफिनिट टेंस का Voice समझ में आ गया होगा। अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, मैं उसको हल ज़रूर करूंगा। Thank you. बच्चों, आप लोगों से हम्बली रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।